हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का। आज मैं आप सभी के सामने बहुत ही ब्यूटीफुल स्वेटर डिजाइन बताने वाली हूँ, जो कि यहाँ पे बॉर्डर बनाने के बाद आप साथ साथ घर के लेकर के इस डिज़ाइन को बना सकती हैं। तो आप इसे बॉर्डर बना लें। मैं यहाँ पे सैंपल के तौर पे थोड़ा सा बना करके दिखा रही हूँ। उसके बाद जो है एक लाइन आप बॉर्डर बनाने के बाद एक लाइन इस तरीके से सीधा सीधा बीन लें। इस तरीके से पूरी रो जो है हम सीधा ही बीन करके कंप्लीट कर लेंगे। सो फ्रेंड्स, इस तरीके से बॉर्डर बनाने के बाद एक लाइन का गैपिंग दे दिया है मैंने। ये दो सिलाई का डिज़ाइन है, तो फर्स्ट सिलाई राइट साइड से हमें बनाना है। इसके लिए हमें पहले घर को स्किप करेंगे। जैसा कि मैंने बोला सात घर का मैं यहाँ पे गैपिंग ले रही हूँ, तो उनको अपनी ओर रखेंगे और यहाँ पे तीन बार इस सिलाई में इस तरीके से एक, दो और एक तीन, तीन फंदे हमें ऐसे फिरो करके निकाल लेना है। देखिए एक, दो, तीन, इस तरीके से सात फंदे जो है हमें बनानी है। दो हो गया, तीन, एक, दो, तीन, चार, एक, दो, तीन, पाँच, एक, दो, तीन, छः, एक, दो, तीन, सात सात फंदे हमने ट्रिपल धागा करके ऐसे बनाए हैं। फिर उनको पीछे करके एक फंदे को हम यहाँ पे सीधा बीन लेंगे। वापस से हमें उसी तरीके से एक फंदे में तीन बार लपेटना है उनको और सीधा बीनना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और एक ये सात। इस तरीके से फिर उनको पीछे करेंगे और एक घर को हम सीधे बीन लेंगे। फिर वापस से उनको अपनी ओर लाएंगे और सात फंदे को बनाएंगे। इस तरीके से ही इसे रिपीट करके पूरी रो जो है बना लेनी है। आपको एक फूल भी आप यहाँ जहाँ भी आपको इन करना है, बनाना है, वो भी आप बना सकती हैं। और पूरे स्वेटर में आप कार्डिगन में भी बना सकती हैं। बहुत ही प्यारा सा ये पैटर्न है। तो देखिए सात, फिर वापस से उनको पीछे एक घर सीधा, उनको अपनी ओर, दो, तीन, एक, दो, तीन।
सो फ्रेंड्स, ये फ़र्स्ट रो बन करके तैयार हो चुका है। कुछ इस तरीके से नज़र आएगा फ़र्स्ट रो। ये साथ साथ फंदे के बाद एक सीधा घर है, तो इस वजह से ऐसा नज़र आ रहा है, यहाँ पे भी है। तो अब हम आ जाते हैं रॉन्ग साइड में सेकंड सिलाई। ये बहुत ही आसान है। देखिए पहले घर को हम स्किप करेंगे और जो सात फंदे हमने बनाए हैं ट्रिपल बार धागा लपेट के, उसे हम ऐसे एक एक करके इस तरीके से सातों फंदों को हम निकाल लेंगे। कुछ इस तरीके से नज़र आएगा। उसके बाद फिर हम सातों फंदों को एक सिलाई में ऐसे लेंगे, ये ऊन को अपनी ओर करेंगे और इस वाले फंद सातों फंदों को वापस से इस सिलाई में लेंगे, चढ़ाएंगे और ये ऊन को पीछे की ओर करेंगे। फिर यहाँ पे फिर से सात फंदों को सिलाई में चढ़ाएंगे और ये वाले सिलाई को निकालेंगे और फिर ऊन को अपनी ओर करेंगे और ये फिर से ऊन को पीछे कर लेंगे। इस तरीके से जो है यहाँ पे हम गांठ बना लेंगे। देखिए फिर से ऊन को अपनी ओर करेंगे और इस तरीके से इस सातों फंदों को चढ़ा लेंगे। यहाँ पे डबल धागे हो गए हैं। अब हम एक फंदे को यहाँ पे उल्टा बीन लेंगे। देखिए इस तरीके से थोड़ा सा खींच के टाइट कर लेंगे। उसके बाद फिर नेक्स्ट हम सेवन फंदे इसी तरीके से करेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। सात फंदे हमने निकाले। इस सातों को बीच में से ऐसे देखिए लेना है और इसमें ऊन को देखिए फिर इस तरीके से और ऊन को पीछे लेके जाना है। फिर इस वाले सिलाई को छोड़ देंगे, फिर वापस से हम इसे लेके अपनी ओर ऊन को लेके आएंगे। इसमें हमें मतलब सातों फंदों में जो है हमें इस तरीके से लपेट लेना है। देखिए इस तरीके से हो गया। और इसे हम इस सिलाई में चढ़ा लेंगे और इस वाले फंदे को एक सीधा उल्टा बीन लेंगे। फिर वापस से एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सात फंदे हो गए। इसे वापस से हम इस सिलाई में आराम से लेंगे और इस तरीके से इसमें लपेट देंगे। सातों फंदों को एक साथ लेंगे। इसमें चढ़ाते जा रहे हैं। देखिए इसे हम बीन नहीं रहे हैं इस टाइम पे, बस हम इस पे चढ़ा करके छोड़ दे रहे हैं। फिर एक फंदे को इसको हम जो बीच में हमने रखे हैं सीधे, उसे हम यहाँ पे उल्टे बीन रहे हैं। फिर इसे नेक्स्ट सेवन फंदों को खोल के उतार रहे हैं। देखिए इसे। उसके बाद फिर इसके बीच में से सिलाई को इन करके ऐसे ऊन लपेट रहे हैं।
अब जो है एक फंदे को उल्टा बीन रहे हैं, फिर वापस से इसी तरीके से आपको पूरी रो जो है बीन करके कंप्लीट कर लेना है बना करके। ये सेकंड रो था रॉन्ग साइड से। अब हम आ जाएंगे राइट साइड थर्ड रो, इसको हम ऐसे लपेट लेंगे चढ़ा के इसमें आ जाएंगे। देखिए फ्रेंड्स कुछ इस तरीके से नज़र आएगा। और ये राइट साइड में इस तरीके से देखिए पोटली के शेप में हमें ये नज़र आ रहे हैं। अब हम क्या करेंगे, इसे सभी फंदों को उल्टा ही बीनेंगे, उनको अपनी ओर करेंगे और ये वाले जो है सेवन फंदे उसे हम उल्टा बीन लेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और एक सात, सात फंदे हो गए। उनको पीछे करेंगे और एक फंदे को सीधा बीन लेंगे कुछ इस तरीके से। फिर वापस से उनको अपनी ओर लाएंगे, सेवन फंदे को उल्टा बीनेंगे। एक, सात, वापस से ऊन पीछे एक घर सीधा, ये बीच वाले, उसके बाद फिर सात घर उल्टा, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, फिर उनको पीछे एक फंदा सीधा, उनको आगे एक। इसमें कोई भी घर घट नहीं रहे हैं और बढ़ भी नहीं रहे हैं, जितने फंदे हैं उसमें ही हमें ये डिज़ाइन को बनाना है। और ये बंडी में या फिर आप बाजू में इसे दे दें या फिर गले के बॉर्डर के पास में आप इसे बना लें। बहुत ही खूबसूरत सा डिज़ाइन है। इस सात फंदों को आराम से उल्टा ही बीन लेना है राइट साइड से, इस तरीके से। ये पोटली के शेप में डिज़ाइन बन गया है। अब हम इसे रॉन्ग साइड से सभी फंदों को उल्टा उल्टा बीन करके कंप्लीट कर लेंगे इस तरीके से। देखिए सातों फंदे जो हमने उल्टे बीने थे उसे भी यहाँ पे अब हम सीधा सीधा पूरा रो जो है रॉन्ग साइड से बीन करके कंप्लीट कर लेंगे, कुछ इस तरीके से। सो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे मैंने थोड़ा सा एक्स्ट्रा यहाँ एक दो लाइन सीधा सीधा उल्टा बीन करके कंप्लीट कर लिया है दो डिजाइन के बीच में गैपिंग दे करके। और फिर यहाँ पे मैंने मोती सुई धागे की हेल्प से यहाँ पे इन कर लिया है। ये हाफ मोती मार्केट में मिल जाएंगे, अगर फुल मोती भी है उसे भी आप लगा सकती हैं। इस तरीके से सुई धागे की हेल्प से आप यहाँ पे मोती को लगा करके बहुत ही खूबसूरत सा डिज़ाइन बना सकती हैं। तो उम्मीद करते हैं आप सभी को ये डिज़ाइन पसंद आए होंगे। अगर पसंद आते हैं तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कर लें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching my video. Thank you.